नमस्कार दोस्तों, पेट्रोल की कीमतों पर हुड़दंग देश के साथ बोला जा रहा सफेद झूठ है, सियासी मीडियाई धोखाधड़ी है, जालसाजी है। आजकल बड़ा शोर है इस बात का कि पेट्रोल बहुत महंगा हो गया है। कच्चे तेल के अंतर्राष्ट्रीय मूल्य जिस स्तर पर है उसको देखते हुए देश में डीजल पेट्रोल का मूल्य बहुत अधिक है। इस बारे में तरह तरह के अर्थशास्त्रियों, आर्थिक विश्लेषकों, विशेषज्ञों और सियासी मीडियाई विदूषकों के विश्लेषणों की आंधी भी इस समय पूरे देश में चल रही है। ऐसा लग रहा है मानो डीजल पेट्रोल को हथियार बनाकर सरकार देश के आम आदमी को लूट रही है। लेकिन क्या यह निष्कर्ष सच है? इस निष्कर्ष पर पहुंचने से पहले इन दो तथ्यों को जानना समझना होगा। पहला तथ्य या फैक्ट, देश के आम आदमी पर डीजल पेट्रोल या किसी भी अन्य उपभोक्ता वस्तु के मूल्य में वृद्धि का कितना अतिरिक्त भार या दबाव पड़ा। जब तक यह स्पष्ट नहीं हो जाए तब तक इस बात का कोई महत्व नहीं होता कि डीजल पेट्रोल या किसी भी अन्य उपभोक्ता वस्तु का मूल्य 75 के बजाय 100 रुपये लिया जा रहा है या एक सौ रुपये लिया जा रहा है। इसलिए डीजल पेट्रोल के बढ़े हुए मूल्य पर हुड़दंग हाहाकार करने से पहले यह जानना बहुत जरूरी है कि डीजल पेट्रोल के बढ़े हुए मूल्य इस कसौटी पर कितना खरे और कितना खोटे हैं। ध्यान रहे कि यह सर्वज्ञात सर्वमान्य तथ्य है कि किसी भी व्यक्ति के जीवन में तीन बातें, रोटी, कपड़ा और मकान ही सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है। आगे बढ़ने से पहले यह उल्लेख आवश्यक है कि 11 साल पहले 2010 में देश के आम आदमी की औसत आय तिरालीस हजार सात सौ उनपचास रुपए थी, अर्थात तीन हजार छह सौ पैंतालीस रुपए पर मंथ, जबकि फरवरी 2021 में यह औसत आय एक लाख तिरालीस हजार रुपए अर्थात ग्यारह हजार नौ सौ सोलह रुपए पर मंथ है। 2010 की तुलना में लगभग 227% अधिक। मार्च 2014 में भी आम आदमी की औसत आय का यह आंकड़ा पांच हजार सात सौ चौदह रुपए पर मंथ ही था, अर्थात मार्च 2014 की तुलना में औसत आय आज 110% अधिक है। इसे एक और तरह से सबसे निचले स्तर पर भी समझ लीजिए। मनरेगा मजदूरी का रेट मार्च 2010 में 100 रुपए, मार्च 2014 में 142 रुपए तथा अभी फरवरी 2021 में 220 रुपए है। अपने पिछले वीडियो में 11 साल पहले 2010 के खाद्यान्नों के मूल्य की खाद्यान्न के वर्तमान मूल्यों पर तुलनात्मक तथ्यात्मक तार्किक चर्चा सबूतों के साथ विस्तार से करके यह बता चुका हूं कि पिछले 11 सालों में खाद्यान्नों में मूल्य वृद्धि लगभग ना के बराबर हुई है। उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। अब बात दूसरी आवश्यकता मकान की।
सारा देश जानता है और ऐसी मीडिया रिपोर्ट्स की भरमार है जो यह बताती है कि 2016 में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा नोटबंदी के माध्यम से देश के भीतर के काले धन की कमर तोड़ देने के बाद से देश में प्रॉपर्टी के दामों में 30 से 40 प्रतिशत की कमी हुई है। इसके अतिरिक्त सच यह भी है कि 2014 में जो ईंट सात रुपए की थी, उसका दाम आज भी साढ़े छह से सात के बीच ही है। 2013-14 में सीमेंट की जो बोरी 300 से 330 के बीच थी, वो आज 330 से 350 के बीच है। 2013-14 में सरिया छियालीस हजार रुपए प्रति टन था, आज पैंतालीस हजार रुपए प्रति टन है। डेढ़ करोड़ से अधिक गरीबों को सरकार आवास दे चुकी है। 2024 तक सबको आवास देने के महत्वाकांक्षी लक्ष्य का कार्य युद्ध स्तर पर चल रहा है। कपड़े के बारे में मेरा अनुभव यह है कि गरीब एवं मध्यम वर्ग के द्वारा उपयोग किए जाने वाले कपड़े तो महंगे नहीं ही हुए, साथ ही साथ बड़े-बड़े नामी गिरामी महंगे ब्रांड भी अपने कपड़े अब काफी कम कीमत पर बेच रहे हैं। इसके अलावा एक चौथी आवश्यकता है दवाई। 50 करोड़ गरीबों के लिए 5 लाख तक के मुफ्त इलाज की आयुष्मान भारत योजना को छोड़ दीजिए। देश भर में कई गुना कम दामों पर जेनरिक दवा बेच रहे हजारों जन औषधि केंद्रों को भी नजरअंदाज कर दीजिए और जरा पता करिए कि 2014 की तुलना में जीवन रक्षक दवाओं के मूल्य कम हुए हैं या बढ़े हैं। सच जानकर आप सुखद आश्चर्य में डूब जाएंगे। आम आदमी की जिंदगी इन चार सबसे महत्वपूर्ण जरूरतों, रोटी, कपड़ा, मकान और दवाई के बाद एक और जिक्र जरूर करूंगा। देश में आज 70 करोड़ इंटरनेट यूजर्स हैं। 2014 में एक जीबी डेटा एक सौ पचपन रुपए में मिलता था, आज 60 जीबी डेटा 600 रुपए में मिलता है, जबकि 2014 में 60 जीबी के लिए 9300 रुपए देने पड़ते। प्रधानमंत्री मोदी को अगर लूटना होता तो पेट्रोल के बजाय 60 जीबी डेटा का मूल्य अगर 9300 से घटाने के बाद टैक्स लगाकर 1000 भी कर देते तो भी उनकी जय जयकार हो रही होती और सरकार को हर साल लगभग 3 से 4 लाख करोड़ की एक्स्ट्रा इनकम हो रही होती। यह रकम क्यों महत्वपूर्ण है, इसे दूसरे तथ्य से जानिए। दूसरा तथ्य, सबसे पहले तो यह जान लीजिए कि डीजल पेट्रोल की excise duty के नाम पर हुई तथाकथित लूट की रकम कितनी है। मतलब यह कि सरकार ने petrol diesel ke dam बढ़ाकर पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में इस वित्तीय वर्ष में कितने रुपए हमसे लूट लिए। पिछले वित्तीय वर्ष 2019-20 में पेट्रोलियम पदार्थों पर excise duty से केंद्र सरकार को कुल दो लाख उनचालीस हजार पांच सौ निन्यानवे करोड़ रुपए मिले थे। इसमें पेट्रोल पर excise duty से उसे तिरानवे हजार चार सौ तैंतालीस करोड़ रुपए मिले थे।
एक लाख एक हजार आठ सौ उनतीस करोड़ रुपए डीजल पर excise duty से मिले थे, जबकि वर्तमान वित्तीय वर्ष 2020-21 के पहले आठ महीनों में पेट्रोलियम पदार्थों पर excise duty से केंद्र सरकार को कुल एक लाख छिन्नू हजार तीन सौ बयालीस करोड़ रुपए मिले हैं। मार्च 2021 तक यह आंकड़ा 3 लाख करोड़ को पार कर जाने की संभावना है। इसका मतलब पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में वर्तमान वित्तीय वर्ष में केंद्र सरकार पेट्रोलियम पदार्थों पर लगभग 25% अधिक 60 से पैंसठ हजार करोड़ रुपए excise duty के रूप में ज्यादा वसूलेगी। लगभग इतनी ही या इससे कुछ अधिक राशि राज्य सरकारों द्वारा भी वसूली जा रही है। अर्थात पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस समेत सभी पेट्रोलियम पदार्थों पर केंद्र व राज्य सरकारों द्वारा मिलकर लगभग एक लाख पैंतीस हजार या एक लाख चालीस हजार करोड़ रुपए अधिक लिए गए। अब प्रश्न यह है कि जिस केंद्र सरकार को इसी वित्तीय वर्ष में कोरोना महामारी के संकट से उबरने के लिए अचानक 20 लाख करोड़ रुपए की राशि आनन फानन में एकत्र करनी पड़ी हो, वह भी उस विषम परिस्थिति में जब लगभग 3-4 महीने तक पूरे देश का कामकाज पूरी तरह ठप था। इसके बावजूद पहले 2 महीने के दौरान ही 20 मई तक 33,000 करोड़ रुपए से अधिक की राशि देश के गरीबों के खाते में ट्रांसफर की जा चुकी थी। 80 करोड़ गरीबों को 8 महीने तक मुफ्त अनाज दिया गया था। क्या वह केंद्र सरकार अगर 60-65 हजार करोड़ की अतिरिक्त excise duty ले रही है तो उस टैक्स को हम क्या सरकारी लूट कहेंगे? क्या उस सरकार को हम लुटेरी सरकार कहेंगे? क्या पेट्रोल के अलावा क्या किसी अन्य उपभोक्ता वस्तु का नाम आप बता सकते हैं जिसका मूल्य इस कठिन दौर में भी बढ़ा हो? कोरोना काल में यही स्थिति राज्य सरकारों की भी रही है। उनके आय के साधन ठप थे, लेकिन राहत के लिए भारी राशि उनको भी खर्च करनी पड़ रही थी। अतः पेट्रोल की बढ़ी हुई कीमतों पर हो रहा हुड़दंग और उसे करने वाले कितने कृतघ्न, निकृष्ट और घृणित हैं, इसका निर्णय इस वीडियो में बताए गए तथ्यों को देख सुनकर आप स्वयं करिए। Thank you very much. जय हिंद।